नमस्कार, News World India आप देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ स्वाति आर्य। स्वागत है आप सभी का फटाफट खबरों में। भारतीय रेलवे एक और वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलाने जा रही है। नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन नई दिल्ली और भोपाल के रानी कमलापति रेलवे स्टेशन के बीच चलाई जाएगी। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 1 अप्रैल को भोपाल स्थित रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से नई दिल्ली के बीच चलने जा रही वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। वंदे भारत एक्सप्रेस शताब्दी एक्सप्रेस के मुकाबले नई दिल्ली और भोपाल के बीच की दूरी तय करने में करीब 1 घंटे का कम समय लेगी। गोरखपुर दौरे के दूसरे दिन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गोरखनाथ मंदिर परिसर में प्रदेश के विभिन्न जिले से सैकड़ों की संख्या में आए लोगों से मिलकर उनसे उनकी समस्याओं को सुना और संबंधित अधिकारियों को मामले को जल्द से जल्द निस्तारण करने का निर्देश दिया गया। इस दौरान कमिश्नर, एडीजी, जिला अधिकारी, एसएसपी सहित अन्य अधिकारी उपस्थित रहे। प्रयागराज के फाफामऊ गंगा पुल पर दो ट्रक आमने सामने भिड़ गए, जहां एक ट्रक गंगा पुल के नीचे जा गिरा और दूसरा पुल की रेलिंग में फंस गया। तो वहीं एक बाइक सवार भी बाइक लेकर आपको बता दें कि पुल के नीचे जा गिरा। घटना में 3 लोगों की मौके पर मौत हो गई है, तो वहीं घटना सुबह की बताई जा रही है। झांसी में रामनवमी के त्योहार में सुबह विशाल वाहन जुलूस निकाला गया और इसी के साथ ही बाजार में सुबह से दुकानों और सुंदरकांड चलता रहा। इसके बाद रामचंद्र जी का जन्म हुआ। फिर शोभा यात्रा को मोहल्ला परकोटा से शुरू किया गया, जिसके बाद शीतला माता मंदिर पर भगवान के स्वरूपों की आरती की गई, जिसमें लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। झांसी में घर से तिलक उत्सव कार्यक्रम में शामिल होने जा रहा है एक युवक बीच रास्ते में हुआ दुर्घटना का शिकार। सूचना पर पहुंचे परिजनों ने युवक को अस्पताल में भर्ती करवाया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। तो वहीं घटना के बाद परिजनों का रो रोकर बुरा हाल। बदायूं में गंगा में डूबने से एक व्यक्ति की मौत हो गई। परिजनों के मुताबिक युवक खेत की रखवाली करने गया था। जब वो सुबह वापस नहीं आया तो परिजनों ने उसकी तलाश शुरू कर दी। काफी तलाश करने के बाद रामगंगा में उसका शव बरामद हुआ। युवक के डूबने की सूचना पाकर परिवार में कोहराम मच चुका है। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। पोस्टमार्टम होने के बाद मौत का कारण स्पष्ट हो पाएगा। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के जन्मोत्सव पर भव्य शोभा यात्रा निकाली गई। ये शोभा यात्रा शहर के सूरजपुर स्थित हनुमान मंदिर से शुरू होकर पूरे शहर का भ्रमण करने के साथ ही उसी जगह पर पूरा समाप्त हुई। शोभा यात्रा में लगभग 500 से ज्यादा श्रद्धालु भक्तगण यात्रा में शामिल हुए और जय श्री राम के नारे भी लगवाए गए। विश्व हिंदू परिषद के जिला अध्यक्ष विवेक सिंह के साथ कई भाजपा के भावी नगर पंचायत प्रत्याशी भी इस धर्म यात्रा में शामिल हुए। आगरा में दो महिलाओं के मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। बताया जा रहा है कि पूरा विवाद पार्किंग को लेकर हुआ, जिसके बाद लोगों ने बीच बचाव करके दोनों को छुड़वाया। वहीं एक महिला और अन्य अज्ञात के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है।
पीलीभीत में गैंगरेप के आरोप में एक पिता को बचाने के लिए उसकी बेटी सामने आई और उसने स्थानीय पुलिस पर गंभीर आरोप लगाए हैं, जिसमें कहा गया है कि उसके पिता को परेशान कर फंसाया जा रहा है। यही नहीं, इस लड़की ने थाने में के सामने हाई वोल्टेज ड्रामा किया और थाने के सामने गला काटकर सुसाइड की कोशिश भी की। दरअसल पीलीभीत के सुनगढ़ी थाना क्षेत्र में पड़ने वाले नौगवा पकड़िया की रहने वाली एक छात्रा ने घर के पास ही एक छात्रा पर अश्लील वीडियो बनाकर ब्लैकमेल कर उसके पिता पर गैंगरेप का आरोप लगाया था। झांसी के बुंदेलखंड विश्वविद्यालय में एलएलबी के छात्रों से अभद्रता करने वाले एक दबंग गार्ड से विवाद हो गया। छात्रों का आरोप है कि उक्त गार्ड आए दिन दबंगई दिखाते हुए बिना वजह रोका टोकी कर परेशान करता है। आरोप है कि आज भी शराब के नशे में उक्त गार्ड ने बिना वजह रोक टोक की और गाली गलौज कर मारपीट करने पर आमादा हो गया। विवाद बढ़ने पर जब छात्रों ने विरोध जताते हुए गार्ड का मेडिकल कराने की मांग की तो विश्वविद्यालय प्रशासन ने यह कहकर मामले को शांत करने का प्रयास किया कि अब दोबारा ऐसा नहीं होगा। फर्रुखाबाद में सदर भाजपा विद्यालय मेजर सुनील दत्त द्विवेदी और इसी के साथ ही हिंदू महासभा के युवा प्रदेश अध्यक्ष विमलेश मिश्रा के नेतृत्व में शोभा यात्रा निकाली गई। इस शोभा यात्रा में हजारों की संख्या में लोगों ने हिस्सा लिया। ढोल नगाड़ों के साथ शहर में शोभा यात्रा निकाली गई। इसके साथ ही जगह जगह पर यात्रा का भव्य स्वागत किया गया। इटावा में सिद्धपीठ ब्राह्मणी देवी के दर्शन कर लौट रहे बाइक सवार 3 लोग अज्ञात वाहन की चपेट में आने से हादसे का शिकार हो गए। हादसे में 2 युवकों की दर्दनाक मौत हो गई तो वहीं एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। मौके पर पहुंची पुलिस ने मृतक युवकों के शव को कब्जे में लेकर घायल युवक को उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती करवाया, जहां से गंभीर हालत देखते हुए डॉक्टरों की टीम ने उसे सैफई मेडिकल यूनिवर्सिटी के लिए रेफर कर दिया है। रायबरेली में ट्रेलर पर पोकलैंड मशीन लादते समय क्रेन का बूम टूट गया। बताया जा रहा है कि इसकी चपेट में आने से 3 मजदूर मामूली रूप से घायल हो गए। गनीमत रही कि कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। परियोजना की जनसंपर्क अधिकारी कोमल शर्मा ने बताया कि एनटीपीसी परियोजना प्रबंधन द्वारा श्रमिकों की सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जाते हैं। यदि बीटीएल कंपनी द्वारा कार्य के दौरान सुरक्षा के इंतजाम नहीं किए गए होंगे तो जांच कराकर कार्रवाई की जाएगी। कानपुर में संदिग्ध परिस्थितियों में भीषण आग लग गई। आग की चपेट में 3 बड़े कॉम्प्लेक्स सहित सैकड़ों दुकानें धू धू कर जलकर राख हो गई। मौके पर फायर ब्रिगेड और स्थानीय पुलिस आग पर काबू पाने की कोशिश में जुट रही है। फायर ब्रिगेड की 10 गाड़ियां मौके पर मौजूद है। मौके पर कानपुर, उन्नाव समेत आसपास के शहरों से फायर ब्रिगेड की टीम पहुंची है। इटावा में शहर के हर चौक चौराहे पर हाई क्वालिटी के सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे, जिससे कि पुलिस की चप्पे चप्पे पर नजर होगी। कैमरों की मदद से शातिर अपराधियों और संदिग्ध वाहनों पर पैनी नजर रखी जाएगी। एसएसपी ने हर चौक चौराहे पर लगवाने के लिए 2 करोड़ 13 लाख के कैमरे मंगवाए हैं। सीसीटीवी कैमरों की मदद से सरकार को राजस्व बढ़ाने में मदद मिलेगी। उन्नाव में मुख्यमंत्री आवास योजना से मिले आवास में हो रहे निर्माण को रोकने पहुंचे राजस्व विभाग के कर्मचारियों के ने उस वक्त हाथपुर फैल गए जब आपको बता दें कि पीड़ित महिला ने अपने झोपड़े में तहसील के अधिकारियों के सामने आग लगा ली। पीड़ित महिला पर आरोप था कि वो ग्राम समाज की भूमि पर निर्माण कर रही थी। महिला के पति ने बताया कि लेखपाल और तहसील टीम उसके झोपड़े और टिन को हटाने की और उसके निर्माण की दीवार को गिरा देने की बात कह रहे थे। वहीं पीड़ित ने बताया कि उसे मुख्यमंत्री आवास योजना से आवास निर्माण करने की धनराशि आवंटित हुई है, जिसके बाद वो अपने कच्चे आवास का पक्का निर्माण करवा रहा है। निर्माण रोकने आई तहसील की राजस्व टीम उसके निर्माणाधीन स्थल को अब ग्राम समाज की भूमि बता रहे थे, जिसके बाद आहत पीड़ित महिला ने अपने झोपड़े में आग लगा दी। मामले की गंभीरता में जिला अधिकारी ने संज्ञान ले लिया है। रायबरेली में एक बार फिर मौसम का मिजाज बिगड़ चुका है, जहां तेज हवा के साथ मूसलाधार बारिश हुई। बारिश से गेहूं की फसलों को बड़े नुकसान की आशंका जताई जा रही है। खेतों में आपको बता दें कि तैयार गेहूं की फसल हवा के साथ बारिश के चलते खेतों में गिर रही है। योग गुरु स्वामी रामदेव के अपने 29वें संन्यास दिवस पर एक नया इतिहास रचते हुए सन्यासी को राष्ट्र को समर्पित किया गया। इनमें 60 विद्वान ब्रह्मचारी तथा 40 विदुषी शामिल हैं। साथ ही आचार्य बालकृष्ण ने 500 नैष्ठिक ब्रह्मचारियों को दीक्षा दी। पौड़ी के लक्ष्मण झूला थाना को खबर मिली कि दो लोग गंगा में डूब चुके हैं। पुलिस ने जब मौके पर पहुंचकर बताया तो दोनों लोग चाचा भतीजी निकले, जो कि बाजार का सामान लेने जा रहे थे। पुलिस को गंगा किनारे चप्पल और बैग मिला है। फिलहाल पुलिस और एसडीआरएफ की टीम दोनों के लिए सर्च ऑपरेशन चला रही है। हरिद्वार में प्रदेश भर में मौसम का मिजाज बदल चुका है। देर रात से ही लगातार तेज हवाओं के साथ झमाझम बारिश हो रही है। मौसम विभाग के अनुसार आज भी मौसम का मिजाज बदला रहेगा। 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती है तेज हवाएं। बारिश और सर्द हवाओं ने एक बार फिर से लोगों को ठंड का एहसास करा दिया है। बारिश से जगह जगह पर सड़कों पर जल भराव हो चुका है। अलीगढ़ के गांव फरीदपुर में कुछ महीने पहले मुस्लिम समुदाय की एक युवती ने हिंदू युवक के साथ प्रेम विवाह कर लिया था। वो हिंदू परिवार में रह रही थी। इस परिवार का आरोप है कि उक्त युवती और उसके परिवार के लोग जबरन मुस्लिम धर्म अपनाने का जबरन दबाव बना रहे हैं। इसकी जानकारी होने पर करनी सेना के पदाधिकारियों ने पीड़ित परिवार के पक्ष में अधिकारियों से बात करते हुए इसका जोरदार विरोध किया। तो वहीं पीड़ित परिवार ने थाने में तहरीर देकर मुस्लिम समुदाय के 5 आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया। आगरा में दबंगों का दबंगई देखने करते हुए वीडियो वायरल हुआ है। दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई। इसके साथ ही गोली भी चलने की खबर सामने आ रही है। एक पक्ष के हमलावरों का अवैध हथियार फहराता वीडियो वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में कुछ लोग दबंगों को रोकते हुए भी नजर आ रहे हैं। विवाद में दोनों पक्षों के एक व्यक्ति को गोली लगी है। और इसी के साथ ही फटाफट खबरों में फिलहाल इतना ही। आप बन रहे हमारे साथ। नमस्कार।